हेलो एवरीवन, चलिए आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एकदम से यूनिक, बहुत ही टेस्टी, एकदम से हेल्दी ये नाश्ते की रेसिपी मैं शेयर कर रही हूँ। और इसे बनाएंगे एकदम से फ्लावर स्टाइल में। ये देख सकते हैं गुलाब वाला है, यानी कि रोज़ फ्लावर। बहुत ही आसान है इसे बनाना और देख सकते हैं एकदम से यूनिक सी रेसिपी है, तो इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत पसंद आएगा। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे कि यहाँ पर मैंने दो बड़े साइज़ के बीटरूट को क्या करी है कि काट ली है। तो इस तरह से पहले छिलका हटा लेंगे और इसको इस तरह से हमें काट लेना है। इसके बाद जो है इसको इस तरह से मिक्सी के जार में हमें डाल देना है। डालने के बाद जो है इसमें डालेंगे पानी। पानी डाल करके और इसको अच्छे से हमें पीस पीस लेना है। तो पहले थोड़ा ही पानी डालेंगे, इसके बाद जो ज़रूरत के हिसाब से इसमें पानी डाल देंगे। इसके बाद जो इस तरह से हमें छलनी में इस तरह से छान लेना है। तो इसका हमें सिर्फ जूस चाहिए, इसका पूरा जो है ये होता है ना, इसको हमें नहीं यूज़ करना है। इसको चाहें तो आप बाद में आटा गूंद करके रोटी इसे बना सकते हैं, इसको फेंकेंगे नहीं। तो इस तरह से इसको हमें छान लेना है। देखिए बहुत ही आसानी से ये छन जाता है। तो इसका ये जो पानी निकला है यानी कि जूस निकला है, इसी का यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर मैंने ढाई कप मैदा ले ली है। तो मैदे को पहले अच्छे से छान लेंगे। इसके बाद जो है इसमें डाल देना है हमें नमक। तो आधा चम्मच मैंने इसमें नमक डाली है और हाथों से क्या करेंगे, नमक डाल करके अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद जो है जो हमने यहाँ पर बीटरूट का जूस तैयार करी है, इसमें थोड़ा थोड़ा इस तरह से डाल करके, और जिस तरह से रोटी के लिए आटा गूंद करके तैयार करते हैं ठीक उसी तरह से हमें इस आटे को गूंद लेना है। ना ज़्यादा गीला रखेंगे और ना ही ज़्यादा इसको हमें टाइट रखना है। इस तरह से गूंदने के बाद जो इसके ऊपर डाल देंगे तेल। तो तेल डाल करके और इस तरह से मिला लेंगे। इसके बाद जो है इसको साइड में रख देंगे, जिससे कि थोड़ा सा ये जो आटा है सॉफ्ट भी हो जाएगा और बाकी की तैयारी कर लेंगे। तो इस तरह से हमें आटे को रख देना है साइड में। इसके बाद जो है क्या करेंगे कि यहाँ पर मैंने कुछ सब्जियाँ काट करके ले ली है, जैसे यहाँ पर गाजर और यहाँ पर कैबेज है यानी कि पत्ता गोभी और प्याज है। तो इस तरह से सब्जियाँ अपने हिसाब से और भी इसमें ऐड कर सकते हैं और सब्जियाँ को मतलब कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर सिर्फ तीन ही सब्जियाँ का यूज़ करी है। और पैन यहाँ पर गर्म करके और दो बड़े चम्मच इसमें तेल डालेंगे। तेल ज़्यादा भी नहीं डालना है इसमें। और इसके बाद जो है एक चम्मच अदरक और लहसुन को कद्दूकस करके इसमें हमें डाल देना है। चाहे तो इसमें पेस्ट जो होता है अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। तो इस तरह से हमें लो फ्लेम पे अच्छे से इसको भून लेना है, जिससे कि अदरक और लहसुन जो है अच्छे से भून जाए, बढ़िया से इसमें से खुशबू आने लगे। इसके बाद जो है यहाँ पर दो हरी मिर्च को छोटे-छोटे टुकड़ों में मैंने काट करके इसमें डाल दी है। और जो हमने यहाँ पर सब्जियाँ को काट करके रखी हुई है, सारी सब्जियाँ को इसमें हमें डाल देना है। डाल करके और आंच को यहाँ पर तेज़ कर देंगे और तेज़ आंच पे ही क्या करेंगे, इसको लगातार चलाते हुए हमें अच्छे से भून लेना है। इस सब्जियाँ का जो मॉइस्चर है वो उसको हमें ख़त्म करना है, यानी कि निकाल लेना है। इस तरह से तेज़ आंच पर ही इसको हमें अच्छे से भून ले भून लेना है। इसको ज़्यादा पकाना नहीं है, मतलब एकदम से सॉफ्ट नहीं कर लेना है, सब्जियाँ जैसा हमें इसको नहीं बना करके तैयार करना है।
तो इस तरह से क्या करेंगे, इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और थोड़ा सा इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। ध्यान देना है कि नमक हमने आटे में भी यूज़ करी है, इसलिए इसमें ज़्यादा नमक का यूज़ नहीं करेंगे। लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और भुना हुआ जीरे का पाउडर डालेंगे। इसमें ज़्यादा मसाले हमें नहीं डालना है, चाहे तो डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर ज़्यादा मसाला इसमें नहीं यूज़ कर रही हूँ। तो इस तरह से क्या करेंगे, अच्छे से इसको मिक्स करते हुए इस सब्जियाँ को हमें सॉफ्ट होने तक अच्छे से पका लेना है। तो ये देख सकते हैं मैंने इसको लगातार चलाते हुए लगभग छः से सात मिनट तक इस सब्जियाँ को अच्छे से मैंने भून ली है। और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा धनिया का पत्ता डाल देंगे और डाल करके अच्छे से मिक्स करेंगे। और ये सब्जियाँ जो है काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं, अब ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। तो क्या करेंगे, यहाँ पर हमें अब गैस को क्या करना है कि बंद कर देना है। और बंद करने के बाद जो है इन सब सब्जियों को हमें अच्छे से ठंडा कर लेना है। ठंडा होने के बाद ही यूज़ करेंगे। तो इस तरह से किसी दूसरे प्लेट में निकाल लेंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। और इधर देखिए ये जो आटा है काफ़ी अच्छे से ये सॉफ्ट हो चुका है, देख सकते हैं। तो इस तरह से और भी इसको गूंद लेंगे। और इस तरह से क्या करना है, इसमें से हमें छोटे-छोटे इस तरह से बॉल्स बना करके तैयार कर लेना है। और एक साइज़ में ही बना करके तैयार करेंगे, बड़ा छोटा ज़्यादा हमें नहीं करना है। तो देखिए इस तरह से बॉल्स बना लेना है, ना ज़्यादा बड़ा रखना है ना ही ज़्यादा इसको छोटा रखना है। तो इस तरह से मीडियम बॉल्स हमें बना करके तैयार कर लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर सारे बॉल्स को बना करके तैयार कर ली है। अब आगे क्या करना है कि इसके लिए अब यहाँ पर एक बॉल्स इस तरह से हमें लेना है और इस तरह से इसको जिस तरह से हमें पुड़िया बनाने के लिए रोटी बेलते हैं वैसे हमें इसको अच्छे से रोल कर लेना है। देखिए तो इसको ज़्यादा पतला भी नहीं रखेंगे, ज़्यादा मोटा भी नहीं रखेंगे, कुछ इस तरह से रखेंगे। देखिए तो इस तरह से हमें तीन पुड़िया एक साइज़ के बना करके तैयार कर लेनी है। इसके बाद जो है एक के ऊपर एक इस तरह से हमें रखना है। देखिए इस तरह से हमें रखना है, ध्यान से देख लीजिएगा। इसके बाद जो है इसमें डाल देना है हमें ये जो हमने सब्जियों का स्टफिंग तैयार करी है। इस तरह से ठंडा होने के बाद जो है बीच में इसमें हमें रखना है और इस तरह से हमें एक साइड से उठा करके और इस तरह से हमें दूसरे साइड पलट देना है। इसको ज़्यादा हमें दबाने की ज़रूरत नहीं है, इस तरह से बस फोल्ड कर देंगे। इसके बाद जो है इस तरह से हमें रोल कर देना है। देखिए देखिए कितना बढ़िया से ये एकदम अच्छे से रोल हो चुका है। देखिए और चाहें तो इसका ये जो है ना इस तरह से फैला सकते हैं, यानी कि एकदम से गुलाब वाला शेप दे सकते हैं। देखिए जो चिपका है अपने हिसाब से इस तरह से फैला देंगे ना, बहुत ही बढ़िया से ये flower design बन करके तैयार होता है। देखिए तो इसी तरह से हमें सारे फ्लावर्स को बना करके तैयार कर लेना है। तो एक बार मैं और दिखा दे रही हूँ कि कैसे बनाना है। तो बस इस तरह से एक एक मतलब एक साइज़ में पुड़िया होनी चाहिए और इस तरह से एक के ऊपर रखेंगे, बीच में ये जो स्टफिंग है रखेंगे और इसको जो है इस तरह से हमें फोल्ड करना है। देखिए इसको दबाना बिल्कुल भी नहीं है, दबाएंगे ना तो फिर वो जो गुलाब का जो पेटल्स होता है वो उभर कर नहीं आएगा, तो इसलिए दबाना नहीं है। इस तरह से हमें अगर गुलाब वाला शेप यानी कि एकदम से वैसा ही लुक चाहिए तो इस तरह से दबाएंगे नहीं।
और इस तरह से चाहें तो हाथों से अच्छे से इसको फैला देंगे। देखिए कितना प्यारा सा एकदम से ये लुक आ गया है। देखिए कितना सुंदर ये दिख रहा है। तो इसी तरह से हमें सारे बना करके तैयार कर लेना है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर देख सकते हैं ये सारे flower design में मैंने इसको बना करके तैयार कर ली है। अब इसको जो है हमें पकाना है, जिसके लिए क्या करेंगे कि इसको हमें स्टीम करना है, फ्राई नहीं करना है। बिना तेल का बहुत ही हेल्दी ये बन करके तैयार होता है। तो इस तरह से क्या करना है कि हमें इसको इस तरह से जाली वाली प्लेट में रख लेना है। अगर आपके पास स्टीमर हो जो होता है वो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने पैन में पानी रख दी है और पानी में बढ़िया सा उबाल आ रहा है। तो इस तरह से स्टैंड रख देंगे और इसके ऊपर ये जो हमने बनाई हुई है रख देंगे और इसको अच्छे से ढक देंगे। लगभग 20 से 25 मिनट तक इसको अच्छे से हमें पका लेना है, क्योंकि इसको हमने इस तरह से flower design बनाई हुई है तो ये थोड़ा मोटा हो चुका है, इसलिए हमें अच्छे से इसको पका लेना है, नहीं तो ये अंदर तक कच्चा रहेगा। तो इस तरह से देख सकते हैं मैंने इसको लगभग 25 मिनट तक इसको पकाई हुई है और काफ़ी अच्छे से ये पक चुका है। देखिए तब यहाँ पर गैस को हमें बंद कर देना है और इस तरह से देख सकते हैं कितना बढ़िया सुंदर सुपर टेस्टी बढ़िया सा design में ये हमारा flower नाश्ता बोल सकते हैं या फिर snacks बोल सकते हैं या फिर momos बोल सकते हैं, बन कर के तैयार हुआ है। तो एकदम से हेल्दी और बिना तेल का बहुत ही टेस्टी ये नाश्ता हमने बना करके तैयार करी है। एक बार ज़रूर बनाइए घर में, सबको बहुत पसंद आएगा, बच्चे भी बहुत ही पसंद से खाएंगे। तो वीडियो अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.